नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar pharmacist vacancy 2023 latest update में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आप सभी ने अगर Bihar pharmacist vacancy 2023 में ऑनलाइन आवेदन कर दिया है तो आपको यह जानना बेहद ज़रूरी होगा कि Bihar pharmacist vacancy 2023 में आपका चयन कैसे किया जाएगा, आपकी मेरिट कैसे बनेगी और मेरिट के लिए कितने अंक निर्धारित किए जाएंगे। आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को हो सके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि बिहार में फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकाली गई थी। सभी अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन भी कर चुके हैं और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया भी बंद हो चुकी है। ऐसे में छात्रों के मन में एक लगातार सवाल यही उत्पन्न हो रहा है कि Bihar pharmacist vacancy में जो मेरिट प्रक्रिया बनेगी वो कैसे बनेगी और जो मेरिट जा सकती है वो कितनी तक जा सकती है। दोस्तों अगर आप वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो का संपूर्ण पार्ट देखेंगे तो हो सकता है आपसे महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो। अगर आप वीडियो का एक भी पार्ट मिस कर देंगे तो आपसे महत्वपूर्ण जानकारी मिस हो सकती है। दोस्तों Bihar pharmacist vacancy के लिए 100 अंक निर्धारित किए गए हैं। Bihar pharmacist vacancy में 100 अंकों के आधार पर आपकी मेरिट प्रक्रिया तैयार की जाएगी, जिसमें अगर कोई अभ्यर्थी inter के पास है तो inter के प्राप्तांक के का जो अंक जोड़ा जाएगा वो 30 नंबर जोड़ा जाएगा। मतलब Bihar pharmacist vacancy में 100 अंकों में से 30 अंक आपको inter के प्राप्तांक के अंक पर निर्धारित किए जाएंगे और मिलेंगे। 25 अंक जो निर्धारित किए जाएंगे वो diploma in pharmacy pharmacy course पर निर्धारित किए जाएंगे। अगर कोई छात्र डिप्लोमा इन फार्मेसी का कोर्स किया है तो उसको Bihar pharmacist vacancy में जो मेरिट प्रक्रिया बनेगी वो inter और फार्मासिस्ट कोर्स को जोड़कर 25 नंबर और inter के कोर्स को जोड़कर 30 नंबर मिलेंगे। इसी तरह अगर बात करें उच्चतर शिक्षा, उच्चतर शिक्षा अगर कोई अभ्यर्थी उच्चतर शिक्षा किया हो जिसमें बी फार्मा और एम फार्मा निर्धारित है। अगर हम बी फार्मा की बात करें, कोई अभ्यर्थी बी फार्मा किया है तो उसको 100 अंक में से 10 अंक मिलेंगे। अगर कोई अभ्यर्थी एम फार्मा किया है तो उसको भी 10 अंक मिलेंगे। उच्चतर शिक्षा का जो अंक निर्धारित किया गया है वो 20 अंक निर्धारित किया गया है। इसी तरह सरकारी अस्पताल में आपके कार्य के अनुभव के आधार पर आपको अनुभव का अंक भी मिलेगा। अगर आप सरकारी अस्पताल में एक वर्ष से कार्य कर रहे हैं तो आपको 5 अंक मिलेंगे, दो वर्ष से कार्य कर रहे हैं तो आपको 10 अंक मिलेंगे, तीन वर्ष से कार्य कर रहे हैं तो आपको 15 अंक मिलेंगे। अर्थात जो अनुभव का अंक मिलेगा वो पाँच वर्ष तक मिलेगा। पाँच वर्ष में आपको 25 अंक कार्य अनुभव के प्रमाण पत्र के आधार पर मिलेंगे। इन्हीं सभी अंकों को जोड़कर आपकी मेरिट तैयार की जाएगी और इन्हीं मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों एक बार फिर से हम आपको बता दें, इंटर में जो 100 अंक में से मिलेंगे वो 30 अंक इंटर के मिलेंगे, 25 अंक जो मिलेंगे वो फार्मासिस्ट कोर्स के लिए में मिलेंगे। अगर आप उच्चतर शिक्षा की बात करें तो बी फार्मा और एम फार्मा वालों के लिए 20 अंक मिलेंगे। अगर संविदा या कार्य अनुभव की बात करें तो कार्य अनुभव के अंक प्रमाण पत्र के आधार पर आपको 25 अंक मिलेंगे। इन सभी अंकों को जोड़कर आपकी मेरिट तैयार की जाएगी और इन्हीं मेरिट के आधार पर आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया होगी और काउंसलिंग प्रक्रिया होने के बाद आपका सिलेक्शन Bihar pharmacist vacancy 2023 में किया जा सकता है। दोस्तों Bihar pharmacist vacancy counseling प्रक्रिया में cut off की बात करें तो सबसे पहले जनरल अभ्यर्थियों के cut off की बात करें तो जनरल अभ्यर्थी का जो cut off निर्धारित किया जाएगा वो लगभग 85 अंक तक निर्धारित किया जाएगा। अगर ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी वाले अभ्यर्थी का जो cut off निर्धारित किया जाएगा वो लगभग 75 अंक तक निर्धारित किया जाएगा। एक दो अंक कम या ज़्यादा हो सकते हैं। अगर एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी वाले अभ्यर्थी का जो cut off निर्धारित किया जाएगा वो 70 अंक तक निर्धारित किया जा सकता है। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी वाले जितने भी कैंडिडेट हैं उनका cut off थोड़ा कम जा सकता है। एसटी कैटेगरी वाले अभ्यर्थियों का जो cut off निर्धारित किया जाएगा वो लगभग पैंसठ अंक तक निर्धारित किया जा सकता है। अगर ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थी का जो cut off निर्धारित किया जाएगा वो लगभग ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थी का जो cut off होगा वो लगभग पचहत्तर अंक होगा। ईडब्ल्यूएस वाले अभ्यर्थियों का cut off Bihar pharmacist vacancy में थोड़ा कम जा सकता है। दोस्तों Bihar pharmacist vacancy केवल मेरिट के ही आधार पर होगी। मेरिट में आपके सभी शैक्षिक योग्यता के अंकों जोड़ को जोड़कर आपकी मेरिट तैयार की जाएगी और उन्हीं मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन Bihar pharmacist vacancy 2023 में किया जाएगा। लेकिन सबसे ज़्यादा जो सिलेक्शन की उम्मीद है Bihar pharmacist vacancy में वो संविदा वाले अभ्यर्थियों के लिए है, अर्थात जिनके पास कार्य अनुभव का प्रमाण पत्र है, अर्थात जिनके पास सरकारी कार्य अनुभव का प्रमाण पत्र है उनको 25 अंक एक्स्ट्रा बोनस के आधार पर मिल जाएगा। ऐसे में सरकारी कार्य अनुभव प्रमाण पत्रों के आधार पर अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होने की ज़्यादा चांस है और फ्रेश अभ्यर्थियों का सिलेक्शन होने के कम चांस है। तो दोस्तों जितने भी कैंडिडेट अगर फ्रेश अभ्यर्थी के हैं तो उसमें Bihar M Bihar pharmacist vacancy 2023 में उनका सिलेक्शन कम हो सकता है और जिन जो बिहार के सरकारी अस्पताल में लगातार संविदा के पद पर कार्य कर रहे हैं उनका सिलेक्शन होने की संपूर्ण संभावना है।